जितने भी छात्रों ने bteup के लिए इवेंट सेम का एग्ज़ाम दिया था तो काफ़ी छात्र ऐसे थे जिनको किसी वजह से बैक लग गया था। तो बैक लगने के बाद उन्होंने स्क्रूटनी और रेवोल्यूशन के फॉर्म को अप्लाई किया है। इसके बाद सभी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं कि स्क्रूटनी और रेवोल्यूशन का रिजल्ट कब तक जारी होने वाला है और कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं किनको अच्छे नंबर्स मिलने वाले हैं, किनको बोनस नंबर मिलने वाले हैं। तो गाइस आज की वीडियो में हम सब कंप्लीटली जानने वाले हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। ये गाइस वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब भाई सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर में जो आपका रिजल्ट है वो कब तक आएगा और आप सब अपना रिजल्ट कहाँ से चेकआउट कर पाएंगे। ओके, अब भाई देखिए क्या होता है ना कि bteup ने क्या किया था प्रीवियस ईयर में, पिछले साल जो आपका स्क्रूटनी रेवोल्यूशन का जो रिजल्ट था वो आपका नवंबर के फर्स्ट वीक में जारी किया था, ऐसा गाइस हुआ था। लेकिन गाइस जो आपका प्रीवियस ईयर में जो रिजल्ट था इवेंट सेम का वो 20 सितंबर को जारी किया गया था, लेकिन इस बार जो आपका रिजल्ट है ये आपका ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को जारी किया गया है। तो यहाँ पे गाइस मोस्टली चांस है कि आपका जो रिजल्ट है फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर के बीच में रिजल्ट आ जाएगा, इसका गाइस मोस्टली चांस है। तो आप सब अपने दिमाग में डाउट मत पालना कि रिजल्ट कब आएगा कैसा आएगा, तो आपको बस ट्वेंटी अक्टूबर तक वेट करना पड़ेगा। गाइस आपका थोड़ा सा तीन, ती, तीन, तीन चार पाँच दिन आगे पीछे हो सकता है, बट आपका ट्वेंटी अक्टूबर आपका एग्जैक्ट डेट है। ओके, अब गाइस हम से नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं कि आखिर में आपको बोनस नंबर मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो गाइस अगर हम पिछले ईयर्स की बात करें तो पिछले ईयर्स क्या हुआ था कि काफ़ी बच्चे ऐसे थे जिनको वन नंबर से बैक लगा था, पाँच नंबर से बैक था, दस नंबर से बैक था, तो दस नंबर तक के भी बैक क्लियर हुए थे। गाइस मैंने आपको, अगर आप पिछले हमारी वीडियो देखेंगे पिछले ईयर्स की, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि आखिर में बोनस नंबर मिलते हैं। और गाइस मैं हंड्रेड परसेंटेज श्योर हूँ कि आपको इस बार भी बोनस नंबर मिलने वाले हैं। तो अगर आपको एक नंबर से बैक है, चार नंबर से बैक है, पाँच नंबर से बैक है, तो आपको बस गाइस थोड़ा सा वेट करना होगा, आपको आपको बोनस नंबर हंड्रेड परसेंटेज मिलेगा। और गाइस इसके लिए मैं हंड्रेड परसेंटेज श्योर हूँ कि आपको बोनस नंबर मिलने वाला है। अब गाइस यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर में ऐसे कौन से स्टूडेंट किनको मिल सकता है। ऐसा आपके दिमाग में तो क्वेश्चन तो आ ही रहा होगा, लेकिन गाइस हम बात करें ना अगर आपके नंबर बढ़ने को लेकर, तो मान लीजिए क्या होता है कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको नंबर एक दो नंबर से बैक होता है, लेकिन उनके कॉपी में क्या है कुछ एब्सेंट शो करता है, मतलब कि ए डब्ल्यू शो करता है, एम डब्ल्यू शो करता है, तो उनके रिजल्ट में गाइस वो डेफिनेटली ग्लिच है, कोई तो कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है वहाँ पे, इसलिए वहाँ पे A W B W show कर रहा है। तो ऐसे स्टूडेंट के नंबर बढ़ने के चांसेस हाई होते हैं। अगर गाइस आपके भी रिजल्ट में कोई यहाँ पे एब्सेंट शो कर रहा है या फिर एम डब्ल्यू जो भी शो करता है वहाँ पे, ऐसा कुछ शो कर रहा होगा तो यहाँ पे इस केस में आपको बोनस नंबर मिलेंगे और आप सब पास भी होंगे। अगर गाइस आपको ऐसा कुछ आपके रिजल्ट में ऐसा नहीं शो कर रहा है, आपको एक से लेकर पाँच नंबर तक बैक है, तो आपके भी चांसेस हाई हैं, आपको भी मिल सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो चांसेस होते हैं, हमने देखा है, हमारा जो रिकॉर्ड बता रहा है कि आपको जो नंबर मिलेंगे आपके अगर रिजल्ट में कोई एब्सेंट शो कर रहा है, यहाँ पे जैसे मैं आपको एग्जाम्पल ये दिखा दूँ, यहाँ पे एक हमारे पास रिजल्ट है, इनके रिजल्ट में गाइस यहाँ पे यहाँ पे ए ए शो कर रहा है, यहाँ पे एब्सेंट यहाँ पे शो कर रहा है, तो ये एब्सेंट शो कर रहा है तो इसका मतलब गाइस यही है कि इनको बोनस नंबर मिलने के चांसेस हाई हैं, क्योंकि इनके रिजल्ट में कोई ना कोई टेक्निकल इशू है जिसकी वजह से इनको गाइस बैक वाले कैटेगरी में डाला गया है। तो गाइस आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब गाइस हम बात करते हैं कि आप अपने रिजल्ट को कैसे चेकआउट कर पाएंगे। तो गाइस जब भी आपका रिजल्ट आता है या फिर आपको अभी तुरंत से विजिट करना है पारादीप म्यूनसिपालिटी, गाइस आपको मैं श्योर बता रहा हूँ, आप यहाँ पे एक बार विजिट करो, यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिल जाएगी कि आपका रिजल्ट कब आएगा और किनको बोनस नंबर मिल रहे हैं, इसके बारे में गाइस आप ऑब्वियसली पता लगा पाएंगे। तो फटाफट से आप पारादीप म्यूनसिपालिटी सर्च कर लो और यहाँ पे आप होम पेज पे आ जाना और यहाँ पे बहुत सारे लिंक्स यहाँ पे अवेलेबल है जहाँ से आप अपने bteup के बारे में पता लगा सकते हैं। तो फटाफट सभी छात्र विजिट करो पारादीप म्यूनसिपालिटी, यहाँ से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। गाइस क्वेश्चन कोई होगा कमेंट करना और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, हम आपकी पूरी हेल्प करने वाले हैं आज भी और कल भी, भी। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.